पहले पाकिस्तान, फिर युवेई और उसके बाद उमान इंडिया ने बता दिया है कि गुरू जलवा हो तो हिंदुस्तान के जैसा बाकि खेल तो इस्या कप में बहुत लोग रहे हैं हाँ, जलवा जो है वो अभी भी जलाल है क्योंकि टीम इंडिया का दिख रहा हर बार कमा पहले पाकिस्तान को पटका, फिर युवेई को हराया और अब उमान को उमान में एक तरफा मुकाबले में टीम इंडिया ने हरा दिया इंडियन टीम जो है यार, मतलब अब खाली फाइनल का इज़ार हम को है कि फाइनल में इंडिया पाकिस्तान होगा, वहाँ पर नफस होल करती है नहीं करती है क्योंकि जो कागस पर टीम है, वो फिलाल नंबर वन टीम है कोई मैच नहीं है इंडिया का किसी भी और टीम से किसी भी और टीम से कोई मैच नहीं है क्योंकि इंडिया dominating situation में जबर्दस dominate कर रही है यार लॉंडे देख दोड़ा दोड़ा के मार रहे है चाहे अभी शेक शर्मा हो आयूश बदोनी हो, रमन दीप हो या हमारे गेनबास जो है जिसको मौका मिल रहा वो चड़ जा रहा है और ये इस एशेक अप में दिखा है हमारे नए लड़कों में पहला मुकाबला पाकिस्तान के साथ था तगड़ा मुकाबला था, हाई प्रेशर गेम था लेकिन पाकिस्तान को आखिर में साथ रन सहर आएगा UA को साथ विकेट सहर आया और रोमान को छे विकेट सहर आया और complete dominance जो है वो फिलाल टीम इंडिया का यहां दिखाई पड़ रहा है कप्तान तिलग वर्मा के अखवाई में इंडिया बढ़े हैं कोशिश करते हैं कि स्कोर कार्ड चलाते रहे और उनके आसपास जो लड़के हैं वो ताबर तोड़ खिलते हैं ताकि महौल जो है वो बना रहे आज भी यही था ओमान ने 20 ओवर में 140 फिन मनाए पांच विकेट के नुकसान पर कोशिश थी उनकी कि थोड़ा सा मैच में जान डाली जाए टॉप ओर तो नहीं लेकिन लोवर ओर थोड़ा बहुत चल रहा था उनका हमारे गेंदबाज जो थे आज काफ़ी एक्सपेरिमेंट भी हुआ था कई सारे गेंदबाजों को मौका दिया गया था आज आकिप खान नहीं आये थे बहेंगे साबित हुए राशक सलाम जो है हर बार की तरह टी-ट्वेंटी में कमाल रहे हैं संधू और रमंदीब भी ठीक थे एक एक विकेट निकाल के अपना काम कर दिया साइकिशोर को मौका मिला था वही साइकिशोर जोनों ने कहा था जी इंडिया का बेस्ट स्पिनर तो मैं हूँ चार ओवर 21 रन दिये राहुल चेहर थे बदोनी साहब कमाल थे पंदरा ओवर 21 रन बना लिए और मैच आसानी से जीत लिए इंडिया की लगातार तीसरी जीत है इंडिया अब एशिया की सेकेंड बेस्ट टीम से खेलेगी अगला मैच सेमिफानी इंडिया वर्सिस अफगानिस्तान अफगानी हमारे भाई हैं पठान हमारे भाई हैं इसलिए हम अफगानिस्तान वाले मैच को लेकर बहुत कुछ नहीं कहेंगे उम्मीद करेंगे बढ़िया मैच हो इंडिया जीते अफगान भाई अपना दुआ करेंगे दोनों भाई को दूआ सलाम, जिंदा बाद, तुम खुश हम खुश, तुम जीतो हमारे हैं, हम जीते हैं, ओवर आल हम चाहिए हम जीते हैं, फाइनल में क्या हमें पाकिस्तान मिलेगी, चांस से जादा है, हो सकता है, श्यलंका शायद उन्हें हरा कर पहुँचे, लेकिन फिल लेकिन अभी शेक शर्मा बता दिया उन्होंने कि भाई हमको एक तरह खेलना आता है, और वो है आओ, मारो, जाओ, अब शेक शर्मा फिर यहीं किये, आए, 15 गिन खेली, 34 रंद मनाए, 5 चौका, एक शक्का मारा, और उसके बाद आउट हो के चलेगे, हमारा काम हो गया जी, तिलक वर्मा काम है कि भाई, तुम खूंटा गार के खड़े रहो, तुम मैच को डीप ले जाओ, और तुम्हारे साथ वाले मारेंगे, क्योंकि हिटर हमने भरे रखे हैं, हमारे पास आयूश बदोनी है, क्या आप बढ़िया मैच खिला है, 25 बॉल पर रखे नच तक लगा फिर रिवर्स मारा, घजब बैटिंग थी यार, वो बदोनी साब की, 24 बॉल पर, और आयूश बदोनी इससे पहले भी डेली वाले टूरामेंट में अच्छा कर चुके थे, बढ़िया बैटिंग की थी उन्होंने और दिल जीता था, तो मुझे लगता कि वो कमाल था, बाक वऔंदीप, वाले टोड नहीं है, आप बॉलिंग कोई तोड नहीं है, बैटिंग कोई तोड नहीं है, इस लड़के में दमखं है, आयूश बदोनी भी मुझे लगता है कि अब बॉल भी करते निज़र आएंगे, यह से लड़कों दिखाया और इन लड़कों की लेने वाला हर्षित राणा को लेना, हर्षित राणा is good बट रमन्दीप सिंह also is very good और इन दोनों में competition होगा कि आप रमन्दीप को impact रखोगे uncapped player के तौर पर या हर्षित राणा को, हर्षित बॉलिंग अच्छी करते हैं प्रवन्दी बैटिंग और फिल्डिंग बहुत तगड़ी करते हैं बॉलिंग में ठीक ठाक करते हैं और ये काफी इंपोर्टेंट रहने वाला है ऐसे आयूज बदोनी का है लखनव क्या उन्हें जाने देगी मुझे लगता नहीं इतनी आसानी जाने देने वाली विका sob ये सारे ड़ीर बड़े प्लेयर है और एसे बहुत सारे प्लेयर है राश्यक सलाम ने ट्शी गिनवाजी की हर मैश में कर रहे है साई किशोर इसमें ठीक बार थे फिलाल राशिक सलाम हाइस विकेट टिकर है Emerging Asia Cup में तीन मैच में छे विकेट साड़े साथ की कौनमी है पाकिस्तान के सामने दो विकेट UAE के सामने तीन विकेट उमान के सामने एक विकेट जोकि दो ओवर किये थे So let's see, interesting है But अब असी लड़ाई तो इंडिया आफगान की है उमीद करतें पठान भाईयों से लड़के मज़ा आएगा और वो जीते हम जीतें हम चाहेंगे हम जीतें वो अपने लिए दुआ करें बागी फाइनल में पाकिस्तान से Coming soon या शिलंका से